Hello everyone, welcome to my channel. यहाँ पर आप देख रहे हैं मेरी छत पर छोटे छोटे गमलों में लगे हुए भिंडी के पौधे, जो कि लगभग दो महीने पहले मैंने लगाए थे, मतलब दो महीने पहले मैंने सीडलिंग की थी और अब ये पौधे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं और इनमें भिंडी भी तैयार हो गई है और हार्वेस्टिंग के लिए बिल्कुल रेडी है और मैं एक बार हार्वेस्ट कर भी चुकी हूँ। तो आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि हम अपने घर पर छोटे छोटे गमलों में गर्मियों में भिंडी के पौधे किस तरह से लगा सकते हैं, कैसे मैंने इन्हें लगाया, कैसे मिट्टी तैयार करी और कौन-कौन सी खाद डाली, क्या केयर करी, सब कुछ मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो भिंडी को साल में दो बार लगाया जाता है, एक बार गर्मियों में और एक बार बरसात में। गर्मी वाली भिंडी की बुआई हम फरवरी एंड से लेकर के मार्च तक कर सकते हैं और जो बरसात में लगाई जाती है उसे हम जून एंड से लेकर के जुलाई तक कर सकते हैं। अभी अप्रैल चल रहा है और आप अभी भी बुआई कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ जो सही समय होता है वो मार्च एंड तक होता है, क्योंकि उस समय बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई नहीं होता। अगर तब तक हम भिंडी के बीज लगा लेते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है और अगर अभी भी हम सीडलिंग करना चाहें तो पौधे बिल्कुल तैयार होंगे, ऐसा नहीं है, लेकिन हमें थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रखना होगा। तो भिंडी के पौधे लगाने के लिए आपको भिंडी के बीज लेने होंगे। तो देखिए ये मैंने भिंडी के बीज का पैकेट लिया है जो कि हाइब्रिड बीज हैं। घर पर kitchengarden करने के लिए हाइब्रिड बीज ही सही होते हैं, तो आप हमेशा कोशिश करिए कि आप उसी सीज़न के नए हाइब्रिड सीड्स ले लीजिए। मैं डायरेक्ट भिंडी को बीजों से लगाती हूँ, इसकी पहले नर्सरी तैयार नहीं करती हूँ। कई लोग नर्सरी भी तैयार करते हैं, लेकिन मैं डायरेक्ट लगाती हूँ, तो मैं आपको यही तरीका बताऊँगी और यही तरीका ज़्यादा सही भी होता है भिंडी लगाने का, तो खासकर। तो ये भिंडी के बीज मैंने निकाल लिए हैं लगाने के लिए। और सब्जियों के लिए हमेशा कहते हैं कि बड़े-बड़े साइज़ के कंटेनर्स होने चाहिए, बड़े साइज़ के कंटेनर्स में ही हमें अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। लेकिन भिंडी एक ऐसी वेजिटेबल है जिसे आप छोटे साइज़ के कंटेनर में भी लगा सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए ये टब मैं आपको दिखा रही हूँ, इनकी देखिए गहराई कितनी है, बहुत ज़्यादा गहराई नहीं है, सात आठ इंच मुश्किल से इनकी गहराई होगी। और इसी में मैं भिंडी लगाऊंगी। और जो भी आपके पास जो छोटे गमले हैं, नौ इंच के, दस इंच के, आठ इंच के, आप उसमें भी भिंडी बहुत आराम से लगा सकते हैं। भिंडी के लिए आपके पास बड़े कंटेनर्स नहीं है तो भी चलेगा। हाँ, बड़े कंटेनर्स हैं, बड़े साइज़ के तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन छोटे कंटेनर्स में भी भिंडी बहुत अच्छे से हो जाती है। तो अब बात करते हैं मिट्टी की। तो मेरे कंटेनर्स की मिट्टी पहले से रेडी है, क्योंकि पुरानी मिट्टी है, मैं काफ़ी टाइम से गार्डनिंग कर रही हूँ, तो खूब सारी इसमें गोबर की खाद भी मिली हुई है और काफ़ी सारा किचन वेस्ट भी मिला हुआ है। लेकिन जो लोग नए हैं उनके लिए मैं एक बार बता दूं कि किस तरह से आपको मिट्टी तैयार करनी है।
ये देखिए, ये मिट्टी तैयार करने के लिए मैंने तीन चीज़ें ले ली हैं। तो ये देखिए, ये मिट्टी है, कोई भी तरह की मिट्टी आप ले लीजिए, जो भी आपके आसपास मिल जाए वो आप ले सकते हैं। इसके साथ आपको लेनी है रेत जो सैंड होती है, देखिए ये जो कंस्ट्रक्शन के काम आती है वो वाली रेत आपको लेनी है और साथ में लेनी है खाद। मैंने गोबर की खाद ली है, आप वर्मी कॉम्पोस्ट भी ले सकते हैं। तो लगभग बराबर बराबर मात्रा में आपको ये तीनों चीज़ें ले, लेनी है, जो पहली बार मिट्टी बना रहे हैं उनके लिए मैं बता रही हूँ। तो आप अपने मिट्टी के हिसाब से आप ये तीनों चीज़ें ले लीजिए। अगर आपकी मिट्टी पहले से भुरभुरी है, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, तो आप रेत की मात्रा थोड़ी सी कम कर सकते हैं और उसके बाद इन, इन तीनों चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये एक बेसिक तरीका है मिट्टी बनाने का। इसी तरीके से मैंने शुरू में अपनी मिट्टी बनाई थी, लेकिन उसके बाद क्या होता है कि कई सालों से जब हम गार्डनिंग करते जाते हैं तो हम लगातार जब पौधे लगाते हैं तो उसमें खाद वगैरह डालते जाते हैं, तो हर बार फिर से नए तरीके से मिट्टी तैयार करने की ज़रूरत नहीं होती है। लेकिन जो लोग पहली बार कर रहे हैं उनके लिए मैं ये बेसिक तरीका बता रही हूँ। और जब हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया तब हम इसमें थोड़ा सा फंगिसाइड मिलाएंगे। कोई भी आप फंगिसाइड ले सकते हैं, ट्राइकोडर्मा ले लीजिए, साफ ले लीजिए, या फिर फंगिसाइड नहीं है तो आप थोड़ी सी इसमें हल्दी भी मिला सकते हैं। मैंने साफ लिया है और ये मैं थोड़ा सा इसमें मिलाऊंगी। और जिनकी पुरानी मिट्टी है, जो नई मिट्टी नहीं तैयार कर रहे हैं, वो भी नए सीज़न में सब्जियां लगाते समय थोड़ा सा फंगिसाइड इसमें मिला लीजिए। तो देखिए, ये तो हमारी मिट्टी तैयार हो गई, इसे हमें अपने कंटेनर्स में भर लेना है। और जिनकी पुरानी मिट्टी है, जैसे कि मेरी भी पुरानी मिट्टी है, तो उसे मैं किस तरह से, एक बार जब हम नए पौधे लगाते हैं नए सीज़न में, तो एक बार हम मिट्टी को फिर से तैयार करते हैं, तो वो भी मैं आपको तरीका बताऊंगी कि उसे किस तरह से तैयार करना है। तो ये तो हो गई हमारी नई मिट्टी रेडी, जिसे हम बिल्कुल ऐसे ही अपने कंटेनर्स में भर सकते हैं। और अब देखेंगे कि हम पुरानी मिट्टी को फिर से कैसे ताकतवर बनाएंगे। जैसे कि मेरी मिट्टी पुरानी थी तो उसे मैंने फिर से कैसे तैयार किया है, मैं हर बार कंटेनर्स की मिट्टी कैसे तैयार करती हूँ। तो देखिए, ये जो मैं नया कंटेनर भर रही हूँ, ये मैं आपको दूसरे कंटेनर में दिखा रही हूँ। मैं इसी तरह से सभी अपने गमलों की मिट्टी तैयार करती हूँ। तो ये पुरानी मिट्टी है, तो कंटेनर मुझे जितना भरना होता है उतना मैं कंटेनर को आधा पुरानी मिट्टी से भर लेती हूँ, और जिसमें पहले से ही खाद वगैरह मिली हुई होती है। आधा भरने के बाद इसमें मैं एक लेयर किचन वेस्ट की और गार्डन वेस्ट की मिलाऊंगी। देखिए, किचन वेस्ट में मैंने ये सब्जियों फलों के छिलके ले लिए हैं और चाय की धुली हुई पत्ती ले ली है, और गार्डन वेस्ट में मैंने ये सूखे हुए पत्ते, थोड़ी बहुत टहनियाँ ली है। तो इसकी हम लेयर मिट्टी के ऊपर एक लेयर डाल देंगे और उसके बाद जो किचन वेस्ट और गार्डन वेस्ट डालने के बाद उसके बाद फिर जो बची हुई और मिट्टी है, मतलब और जो बाकी मिट्टी है, उससे हम इसे ढक देंगे और ऊपर से हम अपना कंटेनर तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से आपको अपनी पुरानी मिट्टी को दोबारा से नया बनाना है, मतलब दोबारा से ताकतवर बनाना है। मैं हमेशा अपने सभी कंटेनर्स की मिट्टी ऐसे ही तैयार करती हूँ। जब एक बार एक सब्ज़ी हो जाती है, उसके बाद मैं मिट्टी को आधी मिट्टी निकालती हूँ या कभी-कभी अगर पॉसिबल होता है तो पूरी मिट्टी कंटेनर से निकाल लेती हूँ और आधी भरने के बाद एक लेयर इस तरह से किचन वेस्ट की, गार्डन वेस्ट की डालने के बाद फिर से बाकी बची हुई मिट्टी डाल देती हूँ। उस समय मैं इसमें गोबर की खाद नहीं डालती। और जो लोग नए हैं वो भी ये तरीका अपना सकते हैं। जैसे मैंने बताया, आप गोबर की खाद और सैंड मिला करके मिट्टी तैयार कर लीजिए और आधी भर के और एक लेयर आप किचन वेस्ट, गार्डन वेस्ट की डाल करके फिर से बची हुई मिट्टी भी डाल सकते हैं। इससे आपकी मिट्टी और ज़्यादा ताकतवर हो, हो जाएगी। लेकिन जो लोग नई मिट्टी बना रहे हैं वो पहले से ही बहुत अच्छी होती है, क्योंकि नई मिट्टी में काफ़ी ऊर्जा होती है। तो आप पहली बार में तो आप अगर ये लेयर ना डालें तो भी सही रहेगा। लेकिन जो लोग पुरानी मिट्टी है जिनकी उस वो लोग ये काम कर सकते हैं। मैं हमेशा ऐसे ही करती हूँ। तो देखिए, इन टबों की मिट्टी भी इसी तरह से तैयार की हुई है और अब मैं इसमें भिंडी के बीज डाल रही हूँ। इतने बड़े साइज़ के टब में मैं तीन से चार पौधे भिंडी के रखूँगी, लेकिन मैं बीज ज़्यादा डाल रही हूँ। हमेशा जितने पौधे आपको चाहिए होते हैं उससे ज़्यादा बीज डालिए, क्योंकि सारे के सारे बीज अंकुरित नहीं होते हैं, सभी बीजों से पौधे नहीं बन पाते हैं, कुछ बीज खराब होते हैं, इसलिए हमेशा आप एक्स्ट्रा बीज डालिए। और आप बीजों को इस तरह से आधा आधा इंच की गहराई पर दबा दीजिए और ऊपर से अच्छे से वाटरिंग कर दीजिए। तो बस इस तरह से मैंने इन तीनों टबों में बीज डाल दिए हैं। और इसके अलावा आ, मेरे पास जो भी छोटे गमले थे उन सभी गमलों में भी मैंने इसी तरह से सीडलिंग कर दी भिंडी की, और उसके बाद मैंने अच्छी तरह से पानी दे दिया। जब आप पहली बार पानी दे रहे हैं बीज लगा करके तो अच्छे से हैवी वाटरिंग करिए, क्योंकि सीड कोट उसका हार्ड होता है, अच्छे से बीज फूलना चाहिए। एकदम अच्छे से पानी दे दीजिए, पूरी मिट्टी नीचे तक गीली हो जानी चाहिए। तो बस इसके बाद वेट करना है आपको छः से सात दिनों में ही भिंडी के बीज अंकुरित होने लगेंगे, पौधे बाहर आपको दिखने लगेंगे। यहाँ पर देखिए करीब बारह दिन हो गए हैं मुझे लगाए हुए भिंडी के बीज और अब ये पौधे निकलने लगे हैं। कुछ बीज जल्दी अंकुरित हो जाते हैं और कुछ थोड़ा सा टाइम लेते हैं। क्योंकि हमने एक्स्ट्रा सीड्स डाले थे और अगर आपके ज़्यादा पौधे निकल आए हैं, मतलब जितने पौधे आपको गमले में चाहिए उससे ज़्यादा बीज निकल आए हैं तो और घने घने पौधे हो गए हैं तो उनकी आप थिनिंग कर सकते हैं, एक्स्ट्रा पौधे आप हटा सकते हैं। और अगर पौधे कम निकले हैं, जैसा कि मेरे साथ हुआ, जितने पौधे मुझे जहाँ पर चाहिए थे उतने पौधे नहीं निकले थे, तो मैंने ये दोबारा से सीडलिंग की थी। ये बीजों को मैंने अंकुरित कर लिया था और उसके बाद मैंने जहाँ पर मुझे पौधा चाहिए था और नहीं उगा पौधा, वहाँ पर मैंने ये दोबारा से सीडलिंग की थी। तो फिर मेरे पौधे बिल्कुल सही से तैयार हो गए थे जितने मुझे चाहिए थे। तो कई बार ऐसा होता है कि जहाँ पर हम बीज लगाते हैं वहाँ पर पौधा नहीं उगता है और कहीं-कहीं पर घने उगाते हैं, तो हमें ये भी करना पड़ता है, थिनिंग करनी पड़ती है अगर ज़्यादा उगाए तो, और कम होगा तो हमें कई बार दोबारा से भी सीडलिंग करनी पड़ती है।
और बस इन बीजों को लगाए करीब एक महीना हो चुका है देखिए, और ये पौधे हमारे इतने बड़े बड़े हो चुके हैं। अब हम इन पौधों को मैं एक लिक्विड फर्टिलाइज़र दूँगी और उससे पहले मैं अपने गमलों की थोड़ी सी सफ़ाई कर लूँगी। जितनी भी खरपतवार वगैरह निकली होती है, जो एक्स्ट्रा पौधे निकले होते हैं, उन्हें आप टाइम टू टाइम साफ़ करते रहिए और ख़ासकर जब पौधे छोटे हों, क्योंकि ये मिट्टी का एक बड़ा भाग न्यूट्रिशन का ले लेते हैं और जिसका सीधा असर पौधों की ग्रोथ पर होता है। इसलिए आप पौधों में गमलों में वीड्स बिल्कुल भी मत निकलने दीजिए, उनकी आप सफ़ाई करते रहिए। और अब देखिए, अब जब पौधों को लगाए एक महीना हो चुका है, तब मैंने ये लिक्विड फर्टिलाइज़र तैयार किया है, जो कि मस्टर्ड केक का लिक्विड है। इसे मैंने अपने सभी पौधों को दिया है। जब पौधे छोटे होते हैं, तब एक बार इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र देना बहुत ज़रूरी होता है, जिससे कि पौधे की ग्रोथ काफ़ी तेज़ी से होती है। और अब देखिए, लगभग दो महीने होने वाले हैं हमें अपने भिंडी के पौधों को लगाए और हमारे पौधों पर फ्लावरिंग शुरू हो गई है। और मैंने देखिए सभी गमलों में मिलाकर करीब पंद्रह से बीस पौधे भिंडी के लगाए हुए हैं। तो एक छोटी फैमिली के लिए कम से कम आप इतने पौधे लगाइए, इससे कम पौधे लगाएँगे तो आपको भिंडी खाने के लिए नहीं मिलेगी मतलब दो चार दो चार मिलेगी, आप सब्ज़ी नहीं बना पाएँगे। तो अगर आपको अच्छे से भिंडी चाहिए कि आप भिंडी तोड़कर खुद अपने गमलों से और सब्ज़ी बना लें तो पंद्रह बीस पौधे आप ज़रूर लगाइए। और जब पौधों पर फ्लावर्स आने लगे, उसके बाद आपको पौधों पर गोबर की खाद देनी है। मैंने गोबर की खाद डाली थी, आप वर्मी कॉम्पोस्ट भी डाल सकते हैं इस स्टेज पर। और दो दो मुट्ठी मैंने खाद एक पौधे के हिसाब से सभी गमलों में डाल दी है। और बस एक बार जब भिंडी में फ्लावरिंग शुरू होती है तो बहुत तेज़ी से भिंडी लगना शुरू हो जाती है और एक फ्लावर आने के बाद दो से तीन दिन में ही हमारी भिंडी तैयार हो जाती है। अब करीब दो महीने पूरे हो चुके हैं और हमारे सभी भिंडी के पौधों में अब भिंडियाँ लगना स्टार्ट हो गई हैं और शुरुआत में थोड़ी कम लगती हैं, लेकिन दो तीन दिन की हार्वेस्टिंग मिला करके आप सब्ज़ी बना सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे पौधे बड़े होते जाएँगे, ब्रांचेस निकलती जाएँगी पौधों में तो बहुत ज़्यादा मात्रा में भिंडियाँ फिर लगेंगी। और जब भिंडी तैयार होने लग जाएँ तो उसे पौधे पर ज़्यादा समय तक रहने नहीं देना चाहिए उसे समय से तोड़ लेना चाहिए। अगर आपकी भिंडी तैयार हो चुकी है और आपने एक दिन भी और उसे छोड़ दिया तो वो पक जाती है। और समय से भिंडी उतारना भी ज़रूरी है क्योंकि जब तक हम पहले तैयार फलों को तोड़ेंगे नहीं तो नई सब्जियों के लिए, पौधों के लिए एनर्जी फिर कम पड़ जाती है। तो तैयार भिंडियों को टाइम टू टाइम तोड़ते रहिए।
और इंसेक्ट से बचाने के लिए जब पौधे एक महीने के हो गए थे तब मैंने एक बार इसमें नीम ऑयल सॉल्यूशन का स्प्रे भी किया था। भिंडी में ज़्यादातर मिली बग्स की प्रॉब्लम आती है। जहाँ पर नई पत्तियाँ निकलती होती हैं वहाँ पर सफ़ेद रंग के मिली बग्स लग जाते हैं। मेरे पौधों पर तो अभी नहीं है, नहीं तो मैं आपको दिखाती। तो जब पौधे छोटे हों तब आप एक बार उन्हें नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर कीजिए और उसके बाद भी अगर बग्स लग जाते हैं तो आप टूथब्रश की हेल्प से अपने पौधों से उन्हें हटाते रहिए। मतलब अपने पौधों पर नज़र बना के रखिए, जब एक दो एक दो दिखाई देते हैं उसी समय आप उन्हें हटा दीजिए तो फिर वो ज़्यादा फैल नहीं पाएंगे। तो बस इसी तरह से आप भी अपने kitchengarden में छोटे-छोटे गमलों में बहुत आसानी से भिंडी ग्रो कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.